हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए, आईटीबीपी में एक न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और यहां पर आप देख पाओगे कि ये लगभग 819 पदों के ऊपर आपकी भर्ती आ चुकी है। तो इसके अंदर योग्यता की बात करें, टेंथ पास आपकी ये भर्ती है। तो संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 यानी जो नई वाली वैकेंसी है अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हैं तो यहां पर चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है चारों सब्जेक्ट के लिए। ठीक है, ये आपकी बुक आप न्यू एग्जाम पैटर्न के ऊपर रहने वाली है। इस बुक के अंदर आपको 3300 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विथ सॉल्यूशन के साथ, 13 आपको सोल्व पेपर मिल जाएंगे और विथ सॉल्यूशन के साथ 20 आपको PRACTICE SET मिल जाएंगे। ये बुक आपकी अकॉर्डिंग टू सिलेबस रहने वाली है। अगर इस बुक से आप तैयारी करते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। मैं एक बार आपको बुक अंदर से दिखा देता हूं। इस प्रकार की बुक का सबसे पहले आपको सिलेबस देखने को मिलेगा। इसके बाद में आपको जो पेपर हो चुके हैं आपके पुराने पेपर, वो इनका सॉल्यूशन भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं सॉल्यूशन की बात करें, बहुत ही बढ़िया तरीके से सॉल्यूशन इसके अंदर दिया गया है अल्टरनेट मेथड के साथ। मतलब मान लीजिए आपको एक तरीका समझ में नहीं आता है तो आप दूसरा तरीका देख के आसानी से समझ सकते हैं, जिससे आपकी तैयारी और भी ज्यादा यहां पर बेहतर हो जाएगी। इसका कॉम्बो पैक यहां पर आप देख सकते हैं मार्केट के अंदर आ चुका है। DESCRIPTION बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाइए, परचेज कीजिए, अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए। ठीक है फ्रेंड, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, यह भर्ती आईटीबीपी के द्वारा जारी, जारी हुई है 819 पदों के ऊपर। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं यह भर्ती आईटीबीपी के द्वारा जारी हुई है, कांस्टेबल के पदों के ऊपर है, 819 पद है इसके अंदर, ऑनलाइन मोड रहने वाला है। आवेदन की तिथि की बात करें तो 2 सितंबर 2024 से लेकर 1 अक्टूबर 2024 आपके आवेदन की तिथि है। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हैं, यहां पर ऑफिशियल वेबसाइट है, यहां से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और ये वैकेंसी आपकी आईटीबीपी kitchen के अंदर है, मतलब रसोई सेवा भर्ती 2024 भी आप इसको बोल सकते हैं। इसके बाद में आगे बात करें तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं, जैसे आईटीबीपी के द्वारा पुरुष और महिला भारतीय नागरिकों, नेपाल और भूटान के नागरिकों से आठ सहित 819 पदों पर रसोई सेवा के रिक्त पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है, जिसकी लास्ट डेट आप यहां पर देख सकते हैं। ठीक है, डेट आप मैंने आपको बता ही दी है। आवेदन शुल्क की बात करें तो यहां पर आपके लिए आवेदन शुल्क सामान्य ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए यहां पर आवेदन फीस 100 रुपए है। एससी एसटी और महिला के लिए कोई भी फीस आपकी नहीं है। ऑनलाइन का तरीका मतलब भुगतान का तरीका यहां पर ऑनलाइन रहेगा। आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम आपके 18 साल, अधिकतम आपके 25 साल आपकी एज यहां पर रखी गई है। और ओबीसी को यहां पर 3 साल की छूट, एस सी एस टी को पांच साल की छूट आपको आसानी से इसके अंदर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आपको छूट वगैरह बताई गई है। इसके बाद में अगर आप आगे देखोगे तो यहाँ पर कांस्टेबल रसोई सेवा के पदों पर आठ सौ उन्नीस पदों के ऊपर यह वैकेंसी निकली है। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो टेंथ पास आपका होनी होना चाहिए और खाद्य विभाग का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्रेड सर्टिफिकेट होता है। खाद्य उत्पादन या रसोई सेवा क्षेत्र में स्तर फर्स्ट का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में चयन प्रक्रिया की बात करें तो सबसे पहले आपका पीईटी पीएसटी होगा, फिर उस आपके आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद में आपका लिखित परीक्षा होगा, फाइनल में आपका मेडिकल एग्जाम होगा, ठीक है। यह है आपके सिलेक्शन की प्रोसेस। इसके लिए अगर आपके फिजिकल मेडिकल की बात करें कि आपका फिजिकल कितना होने वाला है, क्या हाइट है, क्या चेस्ट है, तो उसकी भी अब बात हम करने वाले हैं। तो ध्यान से देखिएगा, जो मेल कैंडिडेट है वो सामान्य और एससी कैंडिडेट है तो उनके लिए ऊंचाई यहां पर एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है। अगर अनुसूचित जाति से है तो एक सौ बासठ पॉइंट पांच सेंटीमीटर आपकी हाइट रखी गई है। ये सब मेल कैंडिडेट के लिए। और छाती आपकी 80 से पिचासी सेंटीमीटर सामान्य व एससी कैंडिडेट के लिए। इसके बाद में अनुसूचित जाति के लिए छिहत्तर सेंटीमीटर आपका यहाँ पर चेस्ट मांगा गया है, पांच सेंटीमीटर फुलाव भी आपका मांगा जाएगा। वजन की बात करें तो हाइट के अनुसार आपका वजन होना चाहिए। इसके बाद में फीमेल कैंडिडेट के लिए ऊंचाई आपकी एक सौ सत्तर सत्तावन सेंटीमीटर सामान्य एससी कैंडिडेट के लिए। इसके बाद में अनुसूचित जाति के कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट आपकी रखी गई है। वजन की बात करें तो ऊंचाई के अनुसार आपका वजन होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में अगर बात करें कि आपकी जो रनिंग है वो कितने मिनट के अंदर आपको क्लियर करनी होगी, ऊंची कूद लंबी कूद वो क्या रहने वाली है, तो ध्यान से देखिएगा आपके जो मेल कैंडिडेट है सोलह सौ मीटर की रनिंग होगी, सात मिनट तीस सेकंड का आपको समय मिलेगा। लंबी कूद यहां पर ग्यारह फीट की रहेगी जिसमें तीन चांस आपको मिल जाएंगे। ऊंची कूद के अंदर तीन पॉइंट पांच सेंटीमीटर का आपको ऊंची कूद कूदना है, तीन चांस आपको मिल जाएंगे। महिला कैंडिडेट के लिए यहां पर आठ सौ मीटर की दौड़ होगी, चार मिनट पैंतालीस मिनट का समय मिलने वाला है। इसके बाद में लंबी कूद यहां पर नौ फीट नौ फीट की रहने वाली है, तीन चांस आपको मिल जाएंगे। ऊंची कूद की बात करें तो यहां पर तीन फीट की रहेगी, तीन संभावनाएं आपको मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद में यहां पर एग्जाम पैटर्न की बात करें कि एग्जाम के अंदर क्या क्या चीजें आने वाली है, तो ध्यान से देखिएगा। सीबीटी में प्रश्नों की कुल संख्या, मतलब जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा उसमें आपके सौ सवाल पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न यहां पर एक नंबर का होगा, सौ अंकों के लिए आयोजित की जाएगी। परीक्षा की अवधि एक सौ बीस मिनट की रहेगी और जीरो पॉइंट पच्चीस की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। सच्चा इसके अंदर सब्जेक्ट की बात करें तो चार सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे, गणित, रीजनिंग, जीके जीएस और Hindi या English. Hindi या English में से आप कोई भी चूज कर सकते हैं। सभी के यहाँ पर पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, पच्चीस पच्चीस नंबर के आपको सवाल यहाँ पर मिल जाएंगे, मतलब पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। इसके बाद में मतलब टोटल सौ क्वेश्चन हो गए सौ नंबर के। और अगर आप इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की बात करें तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं आपको डॉक्यूमेंट भी बता देता हूं। सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, तब आप इस ये फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। Mobile number, email ID, passport आकार का फोटो, स्कैन किए गए हस्ताक्षर, शैक्षणिक योग्यता, निवास प्रमाण पत्र, जाति गैर क्रीमीलेयर मतलब जो जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र वो होना चाहिए। अगर विकलांग है तो विकलांगता प्रमाण पत्र होना चाहिए यदि लागू हो तो, ठीक है। ये आपका नहीं मांगा जाता है। अन्य प्रासंगिक दस्तावेज यदि आपके पास कोई हो तो वो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये थी भर्ती की सारी डिटेल और मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दी है। इसके बाद में आप किस प्रकार इसको आवेदन कर सकते हैं वो भी यहां पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको आईटीबीपी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाना है। यह है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट और यहां पर निर्देश को ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। पंजीकरण लिंक पर क्लिक करें और अपना पंजीकरण आपको पूरा कर लेना है। मतलब जो आपको लॉगिन है या फिर आपने लॉगिन नहीं कर रखा था वो आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद में आपको पासवर्ड आपको डालना है, फिर आपका सावधानी पूर्वक आपको फॉर्म भरना है, दस्तावेज आराम से अपलोड करना है। इसके बाद में आपको पेमेंट कटा देना है। पेमेंट कटाने के बाद में आपको प्रिंट आउट मिलेगा, वो आपको निकलवा लेना है, ठीक है। ये है आपकी फॉर्म अप्लाई करने की प्रक्रिया, ठीक है। तो आप ई मित्र पर जाके आराम से फॉर्म अप्लाई करवा सकते हैं, ठीक है। तो आईटीबीपी के द्वारा एक बहुत ही सुनहरा मौका निकला है आप सभी के लिए, तो 819 पदों के ऊपर यह भर्ती। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है, अगर अभी से आप तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर आपको सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, इसके साथ साथ आपको तैयारी कैसे करना है, कहां से क्या क्या चीजें पढ़नी है और इसका जो एग्जाम का लेवल है वो किस प्रकार का आएगा, वो एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसके अंदर आपको बढ़िया तरीके से आपको समझा दूंगा। तो आपको क्या करना है, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और हमारे टेलीग्राम चैनल है उससे आपको जरूर जुड़ जाना है, उसके ऊपर आपको फ्री में नोट्स वगैरह सारी चीजें आसानी से आपको अवेलेबल हो जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसके साथ साथ अगर आपका कोई भी डाउट है, चाहे इस भर्ती को लेकर चाहे फिर अन्य वैकेंसी को लेकर, फिजिकल मेडिकल कट ऑफ को लेकर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं प्रत्येक बच्चे का वहां पर रिप्लाई देता हूं। आप मेरे पुराने वीडियो जाके देख सकते हैं, मैंने प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दिया है। तो आपका भी कोई डाउट है तो आप बेझिझक पूछिए, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। तो अगर फिर भी आपका कोई भी डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछिएगा, अगर आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में नहीं पूछना चाहते तो इंस्टाग्राम पर मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।